कौंग्रिस पाइटी चार्षीर कमेटी के चेर्मेन इवन पर्देश महासचीवर राम लाल ठाकूर ने विदानसवा सत्र में जाने से पहले हमिरपुर में पत्रकारों के साथ बातचीत में बीजेपी सरकार पर हमला बोला राम लाल ठाकूर ने चार्षीर पर अपने पत्ते ना खोलते हुए इतना ही बताया कि बर्तमान सरकार की कारिकाल में पचपन मामले ऐसे आए हैं जिन में ब्रस्टाचार की बू आ रही है उन्होंने कहा कि इन मुद्दों के अलावा सरकार के खिलाफ आम लोग और कॉंग्रिस के पूरविधायक विधायक द्वारा लिखित में दी गई तत्यों सहीत रिपोर्टों को भी चार्षीर में शामिल किया जा रहा है रामलाल ठाकुर ने कहा कि 27 दिसंबर को कॉंग्रिस पाइटी राजपाल को चार्षीर सौंपेगी और ये चार्षीर तत्यों के साथ सौंपी जाएगी नांकी राजनितिक द्वेस के साथ बहुत सारे मामले जो है वो करप्शन के भी हैं मैं आज उनको यागर नहीं करना चाहूंगा क्यूंकि मैं चेर्मेन हूँ कमेटी का और जब तक हमने राजपाल को ये चार्षीर प्रस्तूत नहीं करी तो ऐजे चेर्मेन मुझे उन चीजों को रवील करना ये मैं कहूंगा मैं कुटा ही करूंगा अगर मैं मीडिया में चीजों को बताऊंगा हमारे पास कोई पच्छन केसी ऐसे आए हैं जिन पर सरकार ने साल भर में जो किया है उसमें प्रश्ण वाच्छ चिन पैदा होते हैं और मैंने ये भी कहा है कि कोई भी खुन्नस की वज़े से जो है वो ये चार्शिट फ्रेम नहीं होगी जब तक हमारे पास डॉकुमेंटरी प्रूफ नहीं होगा जब तक हमारे पास लिखी तोर पे नहीं आएगा चाहे वो एकसे मेले दे रहे हैं चाहे वो मौजुदा मेले दे रहे हैं चाहे वो फॉर्मर मनिस्टर दे रहे हैं चाहे पार् बाटमान सरकार दौरह आये दिन ले जा रहें कर्ज पर रामलाल ठाकु ने सरकार को घरते हुए कहा कि भासपा ने चुनावों से पूरव कॉंगरिस सरकार पर कर्ज लेकर सत्ता चलाने के आरोप लगाये थे लेकिन वर्तमान सरकार ने एक साल में कर्ज लेने का रिकॉर्ड तयार कर लिया है उन्होंने दावा किया है कि सरकार को चलाने के लिए इस वीतिय साल के अंतक सरकार एक हजार क्रोड का और कर्ज लेगी पैसा लेके आए हैं तो फिर आप कर्ज क्यूं ले रहे हैं आप तो कर्ज के विरोदी थे आप तो कहते हैं वीर जिसिंग ने कर्ज लिया हम कर्ज नहीं लेंगे जिसको चुनाव में इशू बनाया था आज एकर मानलो आपने उसी इशू पे चलना है और आप कर्ज लेके चल विश्वास है कि यह सरकार नहीं चल पाएगी अगर एक हजार करोड रुपे का करज अगर इस सार वो और नहीं लेंगे तो इस प्रकार से आप लगा लीजिए कि हिमाचल प्रदेश कहां पर चला जैरम सरकार के नियम वोड के चेर्मेनों की नियुकतियों पर प्रशन चीन लगाते हुए रामलाल ठाकुर ने कहा कि कारेकाल में नियुकत किये गे चेर्मेन को केबल मातर भत्ते दिये जाते थे लेकिन बर्तमान सरकार ने सीनियर आईएस अधिकारियों के बराबर बेतनमान के अलावा सारी सुभधाएं दे रही है उन्होंने कहा कि आज के समय में सरकार दे फजूल खर्चों को बढ़ावाद देने में लगी है भाती जंता पार्टी हमेशा इस बात को ठाती रही है कि क्रोणो उर्पे जो है वो चेर्मेन वो पर खाच कर दो रहे है और मैं आप से कहना चाहूंगा मैं I was chairman with the cabinet status do you know how much money used to be given to the chairman to me and Rangila Ram Rao ji 15,000 rupees per month it was simply a loss now जिस धंग से लूट पार्ट हो रही है जिस धंग से गाड़ियां की दिया रही है आज की तारीक में तो यह है कि जो ministry houses है वो आप political advisor को दे रहे है आठ हाठ कमरों के मकान जो है वो political advisor को लेकिन जो ministry house लेने के लिए जिन को मिलने चाहिए वो आज line में लगे हुए है leader of opposition has not been given even a house today आप यह लगा लें कि इसकार किस धंग से चली है और क्या कर रही है करने में और कहने में बड़ा अंतर है इसलिए में कहना चाहूंगा वह सारे बहुत सारे ऐसे issues हैं जो विदान सोलों में उठेंगे